भरतपुर जिले का बयाना कस्बा बाणासुर की नगरी के नाम से जाना जाता है। इसी नगरी में कई ऐतिहासिक धरोहर है जो पुरातत्व विभाग की अनदेखी के कारण अपना अस्तित्व खो रही है। वहीं कस्बे में बनी अकबर की छतरी इतिहास के पन्नों में खास पहचान रखती है। लेकिन ये वर्षों पुरानी छतरी पुरातत्व विभाग की अनदेखी का शिकार होने से आज जर्जर हालत में पहुँच चुकी है। वहीं स्थानीय लोगों की शिकायत के बाद भी पुरातत्व विभाग के अधिकारियों द्वारा ऐतिहासिक छतरी के संरक्षण के लिए कोई सख्त कदम नहीं उठाया गया है। स्थानीय लोगों ने बताया कि इस छतरी के स्थान पर खड़ा होकर मुगल बादशाह अकबर युद्ध से आने वाली सेनाओं को सलामी देता था। ये है इतिहास। स्थानीय निवासी मुकुट बिहारी भारद्वाज ने बताया कि बयाना कस्बे में बनी अकबर की छतरी काफी प्राचीन है। इस स्थान पर मुगल बादशाह अकबर युद्ध से आने वाली सेनाओं को खड़ा होकर सलामी देता था, इसीलिए इस स्थान पर अकबर की छतरी का निर्माण करवाया गया। एक समय था जिसे देखने के लिए दूर दराज से लोग आते थे, लेकिन पुरातत्व विभाग की अनदेखी के कारण ये जर्जर हालत में पहुँचने के साथ ही अपना अस्तित्व खोने के कगार पर पहुँच चुकी है। स्थानीय लोगों ने सरकार के प्रतिनिधि, जिला प्रशासन एवं पुरातत्व के विभाग के अधिकारियों को कई बार लिखित में शिकायत दी है, लेकिन अभी तक बयाना में बने ऐतिहासिक धरोहर के संरक्षण पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। सरकार ध्यान दे तो बन सकता है पर्यटन स्थल। अगर सरकार और पुरातात्विक विभाग के द्वारा पहल की जाए तो इस क्षेत्र को पर्यटन के बड़े केंद्र के रूप में स्थापित किया जा सकता है, क्योंकि बयाना ऐतिहासिक किला कस्बे में भीमलाट, उषा मंदिर, अकबर की छतरी आदि प्राचीन धरोहर के साथ बंद बराठा अभ्यारण्य स्थित है। अगर क्षेत्र को पर्यटन सर्किट में जोड़ दिया जाए तो स्थानीय लोगों को रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे और सरकार की राजस्व आय में भी वृद्धि होगी।